मध्यप्रदेश के मंसौर जिले का भानपुराक्षेत्रक प्राक्रतिक एतिहासिक एवं धार्मिक स्थलों में अपनी अलग ही पहचान रखता है। मध्यप्रदेश के मंसौर जिले के भानपुराक्षेत्रक में एक ऐसा गाव है जो देखने में किसी गोवा से कम नहीं लगता। हम आपको बतादे की वीडियो में दी गई जानकारी इंटरनेट एवं अन्य माध्यमों से ली गई है। भानपुराक्षेत्र का कवला गाव चंबल के पानी से घिरा है। यहां का तट एकदम गोवा के तक जैसा लगता है। देश और दुनिया की सबसे खूबसूरत जगहों में गोवा भी आता है। गोवा घूमने का सपना ना केवल हम भारतिय देखते हैं बलकि यहां विदेशी सैलानी भी सबसे ज़्यादा आते हैं। हर साल यहां हजारो लाखों में लोगों की संख्या देखने को मिलती है जिसमें फैमिली ट्रिप और दोस्तों के साथ ट्रिप मनाने वाले परियतक भी आते हैं। लेकिन अक्सर पैसे ज़्यादा होने की वजह से हम अपना गोवा प्लान कैंसिल कर देते हैं। लेकिन शायद अब आपकी इस जगह पर भूमने की खुआश कम बजट में पूरी हो सकती है। जी हाँ, मध्य प्रदेश में एक चोटा गोवा यानी मिनी गोवस्तित है, जहां स्थानियल लोग सबसे ज़्यादा यहां अपना वीकेंड मनाने के लिए आते हैं। यहां के बीच की अद्भूत खूबसूरती आपको यकीनन गोवा की आद दिला देगी। कवला में संसेट को देखने का मज़ा कुछ और ही है। यह जगह काफी शांती वाली और प्राक्रितिक नजारों से घिरी हुई है, मतलब देखने वालों के तो होशी उड़ा देती है। यहां दिन के समय कैम्प लगा कर भी आप यहां के द्रिश्यों को सुकून से देख सकते हैं। चंबल नदी के किनारे आपको लहरे भी टकराते हुए दिखाए देंगी। गाव की आबादी इस इलाके से थोड़ी दूरी पर रहती है। चंबल के तड़ पर दो बड़े बड़े शिलाखंड भी हैं। इन शिलाखंडों में एबाबिल पक्षी के मिट्टी से बने हुए सुन्दर घरोदों को भी देखा जा सकता है। इनकी वजह से इन्हें गाव में एक चिवी वाला पत्थ भी कहते हैं। यह मंसौर से 145 किलोमीटर और भानपुरा से 11 किलोमीटर है। कावला का प्राची नाम कमालपूर है। वराह मंदिर, चतुर भुज मंदिर, लक्ष्मी कांत मंदिर तथा जैन मंदिर इस गाव की अमूल्य निधी है। इन मंदिरों में वराह मंदिर सरवादिक महत्वपूर ने एवं आकरशक है। भूमिच शेली में निर्मित यह मंदिर परमार कालीन है। मंदिर के गर्ब ग्रिह में वराह की सुंदर प्रतिमा है। कावला ग्राम के अंतिम छोर पर स्थित चतुर बुज मंदिर मालवा क्षेत्र के सनरक्षित स्मारकों में है। भूमिच शैली में निर्मित इस चतुर बुज मंदिर का शिखर उरीसा के मंदिर के रिखा शिखर की भाती निर्मित है। लक्ष्मी नरायन मंदिर के नजदी की जैन मंदिर है जो ग्रामवासियोद्वारा सास बहु मंदिर के नाम से जाना जाता है। इस मंदिर का गुंबद मांडू के स्तमारक से सामे रखता है। इसका निर्मान काल छहटी सात्वी शताबदी के आसपास माना गया है। आशा है कि वीडियो के माध्यम से दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी, वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दे.